तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Techno champion YouTube channel में। दोस्तों यदि आपके मोबाइल में ये फोन डायलर है तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। 3 से 4 मिनट का वीडियो बनेगा, लेकिन आज मैं आपको इस फोन डायलर की एक ऐसी खुफिया सेटिंग, खुफिया Trick बताऊंगा जिसे देखने के बाद आप बिल्कुल चौंक जाओगे और आप कहोगे कि यार ऐसा भी होता है फोन डायलर से। जी हाँ दोस्तों, ये जो Trick है ना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर दोस्तों आप अपने फोन डायलर के इस खुफिया Trick के बारे में जान जाते हो ना, इस Trick को यूज करते हो ना, और आपका फ्रेंड आपको इस Trick को यूज करते हुए देख लेता है तो वो 100% चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा कि भाई तू अपने मोबाइल के फोन डायलर से ये काम कैसे कर रहा है, जरा मुझे भी बताओ। तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग Trick है, अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए दोस्तों, सबसे पहले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जो कि बिल्कुल फ्री होता है। और उसके बाद नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। ठीक है, इतना काम करने के बाद नीचे आना है और नीचे आकर आपको एक कमेंट कर देना है। यहां पर आपको लिखना है फोन dialer trick. जी हां दोस्तों, आपको कमेंट में लिखना है फोन dialer trick. बस आपको यह छोटा सा काम कर लेना है वीडियो देखने से पहले। चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि फोन डायलर की यह कौन सा खुफिया Trick है जिसके बारे में आपको भी नहीं पता है और 99% एंड्रॉयड यूजर जो है इस Trick के बारे में नहीं जानते हैं। तो देखिए, इस Trick को यूज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। इस ऐप का जो डाउनलोड लिंक है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप इस लिंक पे क्लिक करके अपने फोन के अंदर इस ऐप को डाउनलोड कर लेना। ठीक है, सबसे पहले आपको यह काम करना है, जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। अब दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं, ये देखने में जो है एक फोन डायलर है। ये जो ऐप मैंने आपको डाउनलोड करने के लिए कहा है ये एक फोन डायलर है, इससे आप किसी को भी कॉल मिला सकते हैं। ठीक है, उसी के साथ दोस्तों यहां पर आप इस एप्लीकेशन के अंदर जो है अपना फोटो, वीडियो, ऑडियो एप्लीकेशन जो आपके मोबाइल में है, जो भी प्राइवेट एप्लीकेशन है, जो भी प्राइवेट फोटोज वीडियोज है, जिसको आप किसी को दिखाना नहीं चाहते हैं, जिसको आप छुपाना चाहते हैं, तो वो आप अपने मोबाइल के जो फोन डायलर है इसके अंदर छुपा सकते हैं। वो कैसे मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप इस ऐप को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से, डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना। उसके बाद यहां पर आपको एक पासवर्ड चूज कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहां पर मैं 1234 रख देता हूं। उसके बाद आपको कॉल के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहां पर आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको वही पासवर्ड डाल देना है 1234, जो भी आप रखना चाहते हैं। उसके बाद यहां पर आपको जो है कॉल के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपसे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसको आपको यहां पर जो है डाल देना है, जो भी आंसर है उसका वो आप डाल सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर आप कुछ भी डाल सकते हैं। मैं यहां पर डाल देता हूं और सेव कर लेता हूं। ओके, अब जैसे ही आप नंबर सिक्योरिटी कोड को डाल देते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप अपने मोबाइल के जो फोन डायलर है जिससे आप किसी को कॉल करते हैं, इसके अंदर आप फोटोज छुपा सकते हैं, वीडियोज छुपा सकते हैं, ऑडियो छुपा सकते हैं, डॉक्यूमेंट छुपा सकते हैं। यहाँ तक कि आप अपने मोबाइल के जो एप्लीकेशन है, कोई आप प्राइवेट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और उसे किसी को दिखाना नहीं चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पर छुपा सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको यहाँ पर जो है फोटो, वीडियो, ऑडियो जो है छुपाना है। तो जैसा कि अगर आपको फोटोज़ को हाइड करना है, गैलरी से आपको इस फोटो को छुपाना है, कोई भी एक फोटो है आपके पास और उसको आप छुपाना चाहते हैं गैलरी से, तो यहाँ पर आप फोटोज़ के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको गैलरी में रिडायरेक्ट कर देगा। अब दोस्तों आप यहाँ से किसी भी एक फोटो को चूज कर सकते हो जिसको आप हाइड करना चाहते हो, जिसे आप किसी को दिखाना नहीं चाहते हो। मान लो कि आपका कोई एक पर्सनल फोटो है जिसे आप छुपाना चाहते हो, तो यहाँ पर आप उस फोटो को कुछ इस तरीके से चूज कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप इस तरीके से इसे जो चूज कर सकते हैं। जैसे आप फोटो को चूज करेंगे तो यहाँ पर आपको हाइड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो फोटो होगा वो आपके मोबाइल के गैलरी से हाइड हो जाएगा। मतलब ये कि आपके मोबाइल के जो गैलरी है जिसमें आपने उस फोटो को रखा था पहले, वो जो फोटो है अब वहां पर गैलरी में शो नहीं होगा, वो इस एप्लीकेशन के अंदर यानी कि फोन डायलर के अंदर रहेगा। अब दोस्तों ये जो एप्लीकेशन ना इसलिए बेस्ट है क्योंकि इस एप्लीकेशन के अंदर अगर आप कोई भी फोटो, वीडियो, ऑडियो एप्लीकेशन छुपा करके रखते हैं तो किसी को कानों कान पता नहीं चलेगा, क्योंकि ये एक फोन डायलर है। कोई भी बंदा इसे ओपन करेगा तो यहाँ से क्लिक करके जो है नंबर डायल करके वो कॉल कर सकता है। अदरवाइज यहाँ पर उसको पता नहीं चलेगा कि आपने इस एप्लीकेशन के अंदर जो है अपना प्राइवेट फोटो वीडियो को जो है हाइड करके रखा है। अब जैसा कि अगर आपने कोई फोटो वीडियो को हाइड कर लिया है, उसे आप ओपन करना चाहते हैं, उसे देखना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है कि इसी एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर आपको नंबर डायल करना है, यानी कि जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था 1234 जो भी आपने रखा था उसे आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद कॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप जो उस फोटो को देख सकते हैं जो आपने यहाँ पर जो हाइड करके रखा है। तो दोस्तों ये ऐप बहुत ज़्यादा यूजफुल है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, सो इस ऐप को आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Good bye, take care and bye bye.